लोगों के दो पहिया वहन चुराने के बाद वहन की कटिंग कर स्वेयर पार्ट बेचने वाले आरूपी को तैसिल पुलिस ने ग्रफतार कर उसके पास से 65,000 से अधिक का माल बरामत किया है प्राप्त जानकारी के अनुसार विगत 21 जनवरी को मियों अस्पताल परिसर से शांती नगर कॉलोनी निवासी निलेश भविया की दो पहिया वहन चोरी हो गई थी निलेश अस्पताल में टिफिन लेकर वाड करमांग 6 पहुचा था दो पहिया को लौक कर वह अंदर गया और जब बहार आया तो उसकी गाड़ी गायब थी तहसील पुलिस ने इस बाबले में यशुधरा नगर थाना शेतर के तहत आजरी माजरी आर के ले आउट निवासी मुहमत सद्दा मुहमत अब्दुल्ला को गुप्त जानकारे के आधार पर हिरासत में लिया पुस्ताच में आरोपी ने कबूल किया कि बहदोपईय वहन चुरा कर उसकी कटिंग करता है और बस्ती में आने वाले कबाडियों को ओने बोने दाम में स्पेर पार्ट बेज़ देता है पुलिस ने मियो अस्पताल से चुराई गई दो पहिया वहां के कुछ पार्ट आरोपी के घर से बरामत किये सबूत नर्ष्ट करने के आरोप में भी उसके खिलाफ मामला दर्ज किया गया पुस्ताच में आरोपी ने यह भी सुईकार किया कि विगत आट जन्वरी को मुमिनपुरा में मुहमद अली सराय के पास से उसने एक्टिवा चुराई थी ताजबाग जाते समय दो पहिया का पैट्रोल खत्म होने पर आरोपी ने गाड़ी गणिश पेट ठाने के सामने खड़ी कर दी और भाग गया तैसिल पुलिस ने वह गाड़ी भी जब्त की आरोपी के पास से गाड़ी के स्पेर पार्ट और एक्टिवा सहित कुल तैसाट हजार एक सो असी रुपे का माल बरामत किया महमद अलाई सबार समोड एक एक्टिवा वहान चोरिज गेली होती त्या बदल पुलिस ने शन तवसिले ते अपराद नमर 22 अपनिक 22 कलम 301 कुण सी बादय विचा नोंद होता सदर गुन्द्या चोरिज गेली एक्टिवा गाड़ी सुद्दा सदर गुन्द्या जिल आरोपी महमद सद्दाम वल्द महमद अल्ल्वा एक कबूल केल 2 अनितिगाडी काणुन दिली अशा प्रकारे आरोपी महमद सद्दाम वल्द महमद अब्दुल्ला वै 28 वरसे रानार आजरी वाजरी पेसे सेसों नगर क्यामरा परसन अखिलेश भारत वाज के साथ अभिशेक पांसी बीसे न्यूस नागपुर